लीलन गोड़ी सोवनी रहे, मोतिया जड़ी लगाम, करनालिया रहे वीर तेजा जी ने जुख जुख करूँ परणाम बोला वीर तेजा जी महराज की, अरे दोनों हद उठा के बोला वीर तेजा जी महराज की जन्ना एक स्वर के चोधरी देविलाल अवर रहे, जन्ना एक स्वर के चोधरी देविलाल दी अवर रहे, शातियो, आज सीकर की पावंधरा पर, इस एतियासिक, संक्या में आपने पहुच कर एक, समाचार राजिस्तान के परिवर्तन में देड़े का काम किया है, कि राजिस्तान विधानसभा का ताड़ा, जेजेपी की चापी खोलने का काम करेगी, मैं आज आपको बोलना चाहूंगा, राजिस्तान परिवर्तन चाहता है, और उस परिवर्तन को कैसे हम आगे लेकर बढ़ेंगे, उसको मजबूती के साथ, संक्याबल के साथ, विधान तबा तक कैसे पहुचेंगे, यह आज से एक-एक कारेकरता का काम है, मैं तो यह बोलना चाहूंगा, कि राजिस्तान में करेंगे कमाल देखना, यह कमाल आप इसी साल देखना, हर कारेकरता में देखना डॉक्टर जे सिंग चोटाला को, और उमीदवार में चोधरी देविलाल देखना, चोधरी देविला लमर रहे साथियो एक परिवर्तन हमें लाना है और उस परिवर्तन की नीव आजाम मजबूती से रखने का काम कर रहे हैं बहुत से साथी बदलाव की बात करते हैं मैं तो आपको बताना चाहूंगा राजिस्तान में गूम कर इस कॉंग्रेस सरकार ने किस तरह राजिस्तान को लूटा है, पीटा है किस तरीके से युवा के भविश्य के साथ खिलवाड किया है आज उसके अंदर हमें बदलाव चाहिए और मैं यह आपको बताना चाहूंगा मैं कल राजिस्तान में गलोट साथ के करेवे परिवर्तनों की लिस्ट देख रहा था तो उस परिवर्तन में एक आया कि हजारो करोड रुपया गुलाबी रंग के इस्तियारों में लगा दिया अकबार यह ओडिंग साइट भर दिये और लिखा वाथा मिशन 2030 साथियों तीस तो गणा दूर है इस बार तो हम मिलकर 23 में गेरने का काम करेंगे आज राजस्तान में अपराद इतना है पूरे देश भर के अंदर पिछले दिनों हमने देखा कि किस तरीके से महिलाओं के साथ बर्बत्ता राजस्तान की धरापर देखड़े को मिली यहाँ यूवा के नाम पर कैसे बाबू पैसा लूट रहे है एक स्कीम चलाए गई यूवा स्कॉलर्शिप स्कीम उस स्कीम के अंदर पचास यूवाओं को विदेश पढ़ने को बेजा गया और पचास यूवाओं में अर्तारिस यूवा किसी ना किसी अधिकारी के बच्चे थे साथियों आज माइनिंग माफिया राजस्तान का इतना हावी है कि राजस्तान के रेवेन्यू को तो लूटा जा रहा है बर इनका भै भी निकल गया आम जैन को भी गाड़ी से रोंदने का काम किया जाता है साथियों पेपर लीग की जब बात आती है राजस्तान के अंदर तेरा महीनों में गहलोज सरकार ने सत्रा पेपर लीग करवाने का काम किया और उस पेपर को कैंसल नहीं किया अपने तुनिंदे चाएवे लोगों को नौकरी पे बठाया और ये रिकोर्ड में आया कि एक सब डिविजन से 200 सब इस्पेक्टर लगे एक ब्लॉक से 100 लगे और एक घर से 3 लगाने का काम किया इस तरह का ब्रश्टाचार अब राजिस्तान की जंता सेड़े का काम नहीं करेगी और साथियों इसलिए आप से आगरे करूँगा कि अब मुहीम बढाकर घर घर जाकर ज्यादा से ज्यादा साथियों तक चौधरी देविलाल की उस सोच को दुबारा पुचाने का काम करो मजबूती देने का काम करो कि राजिस्तान के परिवर्तन की नीव जन्नाएक जन्ता पार्टी के चापी उस तारा विधान्चभा को खोल कर रखने का काम करें जेजेबी पार्टी जिन्दा बाद साथियो मैं तो एक किसी साथी ने लिखकर चंदलाई ने बेजी वो आप तक बढ़ना चाहूंगा स्वरके चोदरी देविलाल जी के बारे में थी कि प्रधान मंत्री नहीं उन्हें ताव केलवाना पसं था काजू पुस्ते पिस्ते नहीं उनको मतीरे खाना पसं था ड्रोएंग रूम की राजनीती नहीं उन्हें चार पाई पे सोजाना पसं था युवाओं को कारे करता नहीं नेता बनाना पसंद था जाती धरम गरीब अमीर का बेद मिटाना पसंद था उन्हें सरकार को गाउं तक लाना पसंद था राजिस्तान को भी वो इतना प्यार करते थे जितना उन्हें हर्याना पसंद था चौद्री देविला लबर रहे, साथियों, मैं तो एक चीज कह सकता हूँ, चार साल होने को होगे अर्याणा पर्देश की सरकार में आपकी पार्टी की इस्तेदारी को, और यारी प्यारी रिस्तेदारियों में पूछो तो पता चलेगा कैसे हर्याना में बदलावाया आजी के दिन पिछले साल दादरी की धरापर चोधरी देविलाल जी का हमने स्टैच्चू लगाया सम्मान दिवस बनाया और एक घोषना डॉक्टर जे सिंग चोटाला जी ने करी थी और वो घोषना थी कि 109 जनम दिवस पर पार्टी 109 डिजिटल लाइबरेरी स्थापित करने का काम करेगी और आज मैं खुशी के साथ कह सकता हूँ कि हमने 123 डिजिटल लाइबरेरी हरियाना के अंदर और तीन राजिस्तान के अंदर स्थापित करने का काम किया है और राजिस्तान के अंदर ये संकल्प हम लेकर गए थे और आज इस मन्द से आप सबसे भी आगरेक करूँगा कि ये संकल्प लेकर जाओ कि ग्रामी इनांचल में सिख्षा को बढ़ावा देने के लिए अब राजस्तान के अंदर भी इस मुईम को आगे लेकर बढ़ेंगे कि जहां देवाले वहां पुस्त काले जहां देवाले जहां देवाले साथियो और मैंने फर्क देखा है हमने नोखा की पावन धरापर चौदरी देविलाल जी के नाम पर डिजिटल लाइबरेरी बनाई और उस डिजिटल लाइबरेरी से पढ़ने वाले तीन बच्चे पिछे मास्टर लगे खरनाल वीरतेजा जी की पावन धरापर डिजिटल लाइबरेरी बनाई और खरनाल की पावंदरा पर आज दो बच्चों को नोकरी का अफसर मिला और इस मुहीम को आप इश्वास के साथ रखना जिस दिन राजिस्तान में सरकार में आपकी इस्सेदारी होगी उस दिन राजिस्तान के हर गाओं पंचायत तक डिजिटल लाइबरेरी की मुहीम को मजबूती से हम ले जाने का काम करेंगे साथियो युवा बविशे इस देश का युवा परिवर्तन की डोर उस युवा को ससक्त बनाने के लिए हम एक मुहीम लेकर आगे बड़े थे कि रोजगार मेरा अधिकार उस रोजगार मेरा अधिकार में अरियाना एकलोता राज्ये बना जिसने हर प्राइवेट सेक्टर की नोकरी हो चाहे कमपरी हो टरस्ट हो सोसाइटी हो पाटनर्शिप कमपरी हो हर एक के अंदर पिचेतर परसेंट अर्याना के निवासियों के लिए हमने अरक्षन बनाने का नोकरियों में काम किया और ये विश्वास के साथ कह देता हूँ जिस दिन राजस्तान विदान सबा का ताड़ा खुलेगा राजस्तान की नोकरियों में भी राजस्तान के युवाओं का पिचेतर परसेंट अधिकार हम लाने का काम करेगा तुष्यन चटाला जिनाबाद तुष्यन तुम आगे बढ़ो साथियों हमने अर्याना में एक और परिवर्टर लाने का काम किया कि आज हमारे युवाओं को विदेश में नोकरियों के अफसर मिलते हैं मगर उस अफसर के लिए कोई भी कोई विभाग नहीं बनाया जाता सरकार बनने के बाद अर्याना में हमने एक विभाग बनाया फोरण कॉर्परेशन डिपार्टमेंट और उसके माद्यम से जितने हमारे यहां दूतावास है उनसे संपर्क करकर युवाओं की स्किलिंग बढ़वाई और स्किलिंग बढ़वाकर उनको युवाओं को अमबैसीज के माद्यम से रोजगार के अच्छे अफसर विदेशों में मिले यह संपर्क बनाने का काम किया और मैं आज कहना चाहूंगा कि जिस दिन राजिस्तान की दानसवा में आपकी इस्सेदारी होगी फोरण कॉर्पोरेशन डिपार्टमेंट राजिस्तान के युवाओं के लिए भी हम सरकार में बनाने का काम करेंगा साथियो महिलाओ के लिए शीला ब्यान जी आँ है इनकी टीम ने एक मुहीम चलाई कि हमने महिलाओ को पंचायती राज में इस्सेदारी देनी है अर्याडा परदेश में हमने कानूनी प्रदान करकर हर दूसरी कुर्षी चाये वो पंच हो सरपंच हो पलोक समिती हो जिला परिशद हो जिला परमूख हो बलोक परमूख हो हर दूसरी कुर्षी महिला के लिए आरक्षित करने का काम किया राशन डीपो में जय पूरुस परदान देश हम बोltते है महिलाओं के पास पाथ परसंट इस्दारी भी securities करकर महिलाओं की इस्दारी 33% सुनश्चित करने काम किया है और मैं वादा करता हूँ राजिस्तान के अंदर भी जब मौका मिलेगा रासेंड डीपो में 33% महिलाओं का समान हम सुनिश्चित करने का काम करेंगा साथियो पिछले दिनो जैपुर से नागवर जा रहा था तो बीच में मैंने देखा फोजियों की बहुत अकाइडमी थी और फोजियों की जाता आम गाओं का युआ ये चाहता है कि मैं सिपाई बर्ती हो जाओ बी-एस-फ में चला जाओं सियार-पि-एफ में चला जाओं ज्यादा अफसर मिले तो राजस्तान पुलीश में चला जाओं साथियों हम एक मुहीम अभी अर्याना में लेकर आगे बढ़ रहे हैं और मैं राजस्तान के लिए भी कहना चाहूंगा यह अपने छोरों को सिपाई बर्ती करने जोगा मत छोटो अगर बनाना है तो उसको एंडिये में भेजने लाएक अफसर बनाने का काम करो और उसके लिए जिस दिन ताड़ा विधान सबगा खुलेगा साथियों मैं आज कहके जाता हूँ राजस्तान में चार बड़ी ओफिसर ट्रेनिंग इंस्टिट्यूट खोलने का काम करेंगा और इतने छोटे इंस्टिट्यूट नहीं यह मैं आ रहा था शिखाविटी उनिवस्टी है इन उनिवस्टियों जितने बड़े-बड़े कि हमारा बच्चा दस वी के बाद उस अफसर की त्यारी में जुटे और बार्वी करकर जब C.A.D. एक्जाम हो आर्मी का UPSC में वहां करनल, मेजर, जर्नल, बिर्गेडियर रिटायर हो नाकी, नायब और सिपाई रिटायर हो साथियों इस परिवर्तन में आपका साथ चाहिए मैं एक चीज़ और कहना चाहूंगा राजस्तान में आदिवासी राका भी है के अंदर सरकार को भी मैं जल्द पत्र लिखने वाड़ा हूँ माने परद्धान मंत्री जी से मिलकर भी उनसे आगरे करूँगा कि नौर्थ इस्ट के भाईयों के लिए बेहनों के लिए तो नौर्थ इस्ट ट्राइबल बोर्ड बना दिया मार राजस्तान और गुजरात के हमारे जो ट्राइबल इलाके के लोग है केंदर सरकार इस पर भी नीती बना कर इसका भी इस एरिये का उत्थान कराने के लिए यहाँ पर भी केंदर सरकार के सयोग से ट्राइबल बोर्ड राजस्तान का बनाने का काम करें कि आदिवासी साथियों को उनका अधिकार मिल पाइए यूओ का रखवाला तुशें चुटाला जिन्दाबस साथियों आज एक चीज जरूर बोलना चाहूंगा हमने अरियाना में किसानों के लिए चार साल में अनेक कदम उठाए और ऐसे कदम है कि आज अरियाना का किसान जो है वो सक्सम भी है और वो मजबूत भी हुआ है आज अरियाना में 13 फसले MSP पे खरीदने का काम हमारी सरकार करती है 19 फसले ऐसी है सबजिया है, फल्फूरूट है जिन को हमारी सरकार भावंतर बरपाई योजना में किसान को जो नुकसान होता है वो पैसा देकर उसकी बरपाई करने का काम करती है आज चोधरी देविलाल जी के जनम दिवस पर अर्याडा में जहाँ जीरी की खरीद शुरू ही वहाँ हमने सरकारी तोर पर बाजरे की खरीद शुरू करी और देखो राजिस्तान सरकार के काम कि इस बरद राजिस्तान में सुखा बड़ा तो गिरदावरी भी आज तक नहीं कराई राजिस्तान के अंदर आज तक बाजरे की सरकारी खरीद भी शुरू कराने का काम नहीं किया साथियों जब आपकी इस्सेदारी होगी तो हर्याडा की तरज पर राजिस्तान की फसलों को भी हम MSP पर खरीदने का काम करेंगे किसानों का रखवारा दुशे चुटाला जिन्दाबाद साथियों की परचाई दुशे चुटाला जिन्दाबाद साथियों एक चीज मैं बड़ी खुशी के साथ इस मन्द से आपको कह सकता हूँ हर्याडा में हमने ऐसा सिस्टम बनाया है किसान के लिए कि किसान अपनी फसल मंडी में बेच के आता है और मात्र दो दिन के अंदर उसका पज़रा पैसा आड़ती के पास नहीं डिरेक्ट बैंक ट्रांसफर से किसान के खाते में बेजने का काम करते है अगर उसकी फसल खराब हो जाए तो उसकी फसल का मुआवजे के लिए पटवारी जी के पीछे गूमना नहीं पड़ता साथियों हर्याणा सरकार को मोबाइल के माध्यम से बेज सकता है कि मेरी फसल में शती आगी और शती पूर्ती के माध्यम से उसके खाते में वेरिफिकेशन के बाद तुरंत उसकी शती का पैसा भेजा जाता है और पैसा भी थोड़ा नहीं अर्याणा में कॉंग्रेस की सरकार दो रुपे पाँच रुपे दस रुपे दिया करती थी आज हमारी सरकार पंदरा हजार रुपे प्रती एकड़ देने का काम करती है और मैं यह आज कहके जाता हूँ जिस दिन थारा राज होगा जिस दिन आप लोगों की इस्सेधारी होगी राजिस्तान के किसान को भी पंदरा हजार रुपे प्रती एकड़ के हिसाब से हम पैसा देने का काम करेंगे साथियो मेरा तो बिंती अगरे अपील आप से है कि गाउ का उत्थान बहुत जरूरी है मैंने राजिस्तान के नेक सेहर अभी घुमे हमने देखा सरकार का मेर फोकस जो है वो है सेहरों में बना दो गाउ को विक्सित करने की बात कोई नहीं करता हर्याना में देखके आओ आज हमारी पंचायतों को शेहर की तरज़ पर हम विक्सित कर रहे हैं आज हमारे गड़ी नानी तक हम सीमित नहीं है आज मांग आती है यह लाइबरेरी बनवादो कम्निटी सेंटर बनवादो आज जो हमारे दसदस अबादी हजार की अबादी के गाउ थे शेहर की तरज़ पर सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट लगाया जा रहा है 50-50-60-60 करोड खर्च कर साथियों गाउं का उत्थान होगा तो देश का उत्थान होगा और इसके अंदर सबसे बड़ा योगदान होगा गाउं उत्थार के लिए राजस्तार उत्थार के लिए तो आज राजस्तान के कोणे कोणे से आए मेरे भुदुर्गों का होगा मैं तो आज आपको केड़ा चाहूंगा कि उस उत्थार के लिए हमें कमर कसनी पड़ेगी और आज विश्वास दिलाना पड़ेगा डॉक्टर आजे सिंग चोटाला जी को कि राजस्तान की जंता अब जेजेपी जेजेपी बोलेगी सत्ता का ताड़ा आपकी चाबी से खोलेगी तुश्याद चुटाला जिन्दाबाद सात्यो आज किसान कैसे विक्सित हो अर्याना का इसराइल से टायब है इसराइल के टेकनोलिजी से कैसे मरुस्तल इलाके में अर्याना के फ्रूट उगाया जाए सबजिया उगायी जाए डवाडी के मांगया ना में और अभी नया आपके पडोस सिवाडी के अंदर हमने सेट अप किया है कभी रिष्टदारी में जाने का मौका मिले देख के आओ आज वहाँ पर सुखे इलाके में भी खजूर, जैतून कैसे हमारे किनू और छोटी-छोटी सबजिया ऐसे उगाई जाए इस पर लेटेस्ट टेकनोलोजी किसान को हम देने का काम करते हैं और आज कहना चाहूंगा कि इस क्लस्टर सिस्टम को इस अतियाद उनिक टेकनोलोजी को हम उसी तरज पर अर्याना में भी जल दिलाने उसी तरज पर राजस्तान में भी जल दिलाने का काम करेंगा किसानों का रखवाला सुष्य चुटाला जिन्दाबाद और एक चीज जिवा साथियों के लिए और कहना चाहूंगा दिवेंदर खड़ा एक डिसकस फैका करता था इसका एक साथी पीछे जुदुडू मिला एसेन गेम्स खेल के आया और सरकार में सब इस पेक्टर लगावा है उसको देखके मैंने पूछा सरकार पैसे कितने देती है तो कहते है कि राजस्तान सरकार तो मामूली सा reward देती है तो मैं आज कहना चाहूंगा जैसे अरियाडा में हमने खिलाडियों का मान समान बढ़ाया और कोई छोटा नहीं सोना जीतने वड़े को 6 करोड सिल्वर मेडलिस्ट को 4 करोड ब्रॉंज मेडलिस्ट को 2 करोड और रेस में कोई बस सेकिंड थर्ड नाए चोथे नंबर पे भी आ जाए तो उसको 50 लाख रुपे का काम हम करते है और आज भाईयों वादा करता हूं बेहनों भाईयों से खिलाडियों से कि जिस दिन भी वो त्यापी आपकी ताड़ा खोलेगी उसी तरज पर राजस्तान के खिलाडियों के लिए भी 6 करोड, 4 करोड, 2 करोड और 15 लाख की खिलों उतान के लिए हम योजना लाने का काम करेंगे हिलाडियों का रखवाला दुशें चुटाला जिन्दाबाद साथियों मेरा तो आगरे अपील बिंती आप से आज इतनी है कि उस लुटेरी कॉंग्रेस सरकार को जिस रे पान साल राजस्तान को बरबाज और लूट खाने का काम किया क्या करते थे हवारे जैपूर के साथ ही बेठे कि हम जैपूर में एक साल में 24 मंजली अस्पताल बना देंगे करोड़े रुपे की ठगी बारी गई और अब तक जैपूर के अंदर दो मंजली अस्पताल बनाने का काम ने थे साथियो राजिस्तान के अंदर कहाणी दिखाई जाती है कि राजिस्तान शिक्षा में बढ़ रहा है साथियो बढ़ नी रहा राजिस्तान तो इस शिक्षा के विपार में उजड़ रहा है हर चोथे पाचवे दिन अख़बार में अख़बार में न्यूज हम पढ़ते हैं कि कोटा के अंदर सुसाइड कर लिया मैं तो इहरान हो गया सीकर के अंदर साड़े तीन लाग छातर छातर आए हैं साथियो मैं आपको ये विश्वास दिला देता हूं कि राजिस्तान के एजुकेशन सिस्टम के उत्थार के लिए भी हम स्पेशली जो आपकी कमिशनरेट है उनको एजुकेशन हब में विक्सित करने का आने वाड़े भविश्य में काम करेंगे मेरी तो बिंती आगरे आपसे है कि इस युआओं के जोश को इकर्तित करकर आगे बढ़ो और जहां बिजली की बात है ये तो सिर्फ बाते बाते करने के अफ्चर रखते है आज अरियाना में जमीन नहीं है खेती बाड़ी बहुत होती है क्योंकि नहरों का सिस्टम विक्सित किया गया साथियों राजस्तान में याड़े का मोका जब जब मिला चाहे वो उन्मान गडगंगा नगर का इलाका हो नागो और बीका नेर का इलाका हो आज इंद्रा गांदी कनाल के माध्यम से कोई गगर में इसे लेकर पानी की विवस्ता बनाई जाती है आज रियाड़ा में ऐसा हमने विवस्ता बनाई है कि सिर्षा जिले से लेकर मेवाद तक मेंदर गड़ से लेकर यमना नगर तक कोई हमारा ऐसा इस्सा नहीं बता जो आद सिचाई युक्तना हूं और ये वादा करता हूं कि इस नहर के सिस्टम को और बेतर बढ़ा कर कैसे विवस्ता बढ़ाई जाए राजस्तान में उसमेत गती के साथ हम काम कड़ाने का कारे करें मैं तो अंत में इतना कहना चाहूंगा चलो जवानों आगे बढ़ो तोड़ो अब इस मोन को सत्ता तक पुचा दो किसान का मेरी कोम को तुशे चुटा ले जिन्दा पर तुशे चुटा ले आगे बढ़ो साथियो आज मैं राजस्तान के हमारे जितने साथी मंद पर वैठे है हमारी दोनों महिला नेत्रियों से भी रीटा सिंग जी से प्रदिवा सिंग जी से ये मेर को लगता है किसी को विश्वास नहीं था कि डॉक्टर एजे सिंग टोटाला जी की टीम राजस्तान में कितनी मजबूत है चौजरी देविलाल के विचार राजस्तान की जनता के साथ कितने मजबूती से जुडेंग, कितने मजबूत हुए मैं रामनिवास जी तो है एक साथी पुराड़े जनता दिल के टाइम के इनने तो देखा है चोधरी देविलाल जी आया करते थे हेलिकॉप्टर उतारा करते थे एक गाओं के छोरे के छबकी दे दी और पता चला दो महीने बाद विधायक बढ़ गया मैं तो डॉक्टर जैसिंग चोटाराजी से भी आगरे करूंगा अपनी इस टीम को इसी तरह मजबूती के साथ आगे बढ़ाओ अपनी इस टीम को इसी मजबूती के साथ आगे बढ़ाओ और ये विश्वास रखड़ा मैंने हर वक्त कहा है 25 से 30 साथियों को हम त्यारी करायरे मेदान में उतारने की और उनकी ताकत कोई बढ़ेगा तो आप जैसा मेंती कारे करता बढ़ेगा आप जैसा मेंती साथी मेदान में उतर कर डोक्टर एजैसिंग चोटारा जी गी स्क्रीम को मज़भूती देने का काम करेगा और आज हाथ उठाकर विश्वास दिला दो डॉक्टर साब को दोना हाथ उठाकर विशवास दिलाने का काम करें अगले दो महीने दिन रात एक करकर कारे करता मिदान में उतरेंगे जोस के साथ पार्टी संग्ठन को और इस चापी को घरगर तक पुचाने का काम करेंगे और ये मैं विश्वास के साथ कहता हूँ कि आप मैनत कर देओ ये मेरी गारेंटी मेरा वादा आप से है कि आपकी मैनत को बेशफल नहीं होने देंगे आपकी मैनत से ही राजस्तान विदान सबा का ताड़ा खोलेगी डॉक्टर जे सिंग चोटाला की जन्ना एक जन्ता पार्टी की है चाबी आप सब का मैं अभार पकट करता हूँ खास तोर पर सारी राजस्तान की टीम का जिन्ने इतने जोस और उत्सा के साथ आज हमारा यहाँ स्वागत किया मैं सीला ब्यान जी की शिरिमती नहिना चोटाला जी का खास तोर पर अभार पकट करूँगा कि उनकी महिला सक्ती है महिला टीम जिस संख्या में राजस्तान की दरापर आई है आज की ये रेली रिकोर्ड तोर रेली इसले बढ़ पाई कि इस महिला सक्ती का आज बहुत बड़ा योगदान है पर जोर दरता लिया मेरी माताओं बेहनों के लिए मैं तो साथियों अब हार पगट करूँगा एक-एक यूवा का जो आज अपनी सक्ती को जोश को आज दर्शाने आया है और मैं पत्तरकार साथियों को अभी अब हार पगट करते वे उनसे आगरे करूँगा साथियों बहुत से लोग कहते हैं कि यूवाओं में होसला कम हो गया बहुत से लोग कहते हैं कि जन्ना एक जन्ता पार्टी का जोश कम हो गया मैं तो ये बोल सकता हूँ कि ये हमारी वानर सेना जो है वो इसी मजबूती के साथ और मजबूती के साथ आगर बढ़ेगा और साथियों मैं तो इस वानर सेना के ले हमारे यूवा साथियों के ले मेरे बाईयों oniों के ले ये चार लाईनों के साथ आगरी बात कहना चाऊँगा अब राजिस्तान विदान स्मा में जाएगा फिर दिल्ली की तरह बढ़ाएगा कदम कमेरा ताउ के सिपाईयों ने कर लिया फैसला मुश्किलों को होसले से हराएगा कमेरा आपका बहुत बहुत अबर दुशे चुटाला संगर्श करो